नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kishanlal और आप देख रहे हैं RJ Kishan education YouTube channel. जल्दी से सभी विद्यार्थी लाइव आ जाएगा। जैसा कि आज है रविवार का दिन और रविवार को आप सबको पता है हम लेते हैं आर्मी लेवल का मॉडल टेस्ट पेपर, जिसमें हम 50 क्वेश्चन इंक्लूड करते हैं। तो बड़ा ही शानदार मॉडल टेस्ट पेपर होने वाला है और रेगुलर आपकी 8 बजे और 11 बजे जीके जीएस की क्लास लगती है। काफ़ी सारे विद्यार्थी उन क्लासों का फायदा भी ले रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे विद्यार्थी जो कई केवल रविवार को ही लाइव आते हैं, तो उनको बताना चाहूँगा क्लासें रेगुलर लग रही है तो रेगुलर आइएगा और क्लासों का फायदा लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। इससे पहले सभी विद्यार्थियों को जय हिंद, राम राम, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय माँ शारदे। बिना देरी के सेशन की शुरुआत करेंगे। इससे पहले मैं बता दूं, जिन विद्यार्थियों ने अभी तक महासंग्राम वाला टेस्ट नहीं दिया है, क्लास पूरी होने के बाद दे लेना, क्योंकि शाम के 9 बजे तक आपका लिंक एक्टिव रहेगा, फिर आपको पता है वो लॉक हो जाएगा टेस्ट। तो 9 बजे से पहले पहले दे लेना। ये क्लास पूरी होने के बाद काफ़ी सारे विद्यार्थी दे भी चुके हैं, आनंद आ रहा होगा आपको, क्योंकि वहाँ आपको बिल्कुल भी आज टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं हो रही है। काफ़ी सारे विद्यार्थियों ने मेरे को मैसेज और कॉल कर रहे थे कि सर आज का टेस्ट बड़ा ही शानदार लग रहा है। तो वो टेस्ट आपका काफ़ी सारे विद्यार्थी पहले भी हमें कहते थे सर दो पेपर करवाइएगा रविवार के दिन, तो अब दो पेपर आपका हो गया, एक तो वो हो गया जो महासंग्राम वाला टेस्ट और एक ये होने वाला है Model Paper. तो जल्दी से लाइव आ जाओ, काफी सारे विद्यार्थी लाइव आ गए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। और क्लास को जल्दी से साथ मिलकर लाइक कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं। 50 में से यदि 40 प्लस आप मारते हो तो आपके सिलेक्शन में कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि मैंने क्वेश्चनों की कई क्वेश्चनों की लैंग्वेज भी आज घुमा रखी है, तो आपको जवाब देने की कोशिश करनी है और अंत में आपको कमेंट करके बताना है कि सर हमारे इतने क्वेश्चन सही हुए हैं। चलिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ गया, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री की बात करें तो कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे, ए बता रहे, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और प्रथम राष्ट्रपति की बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। राष्ट्रपति की बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और उपराष्ट्रपति की बात करें तो कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन प्रथम उपराष्ट्रपति थे, जो द्वितीय राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। चलिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। दो आपकी स्क्रीन के सामने, वानखेड़े स्टेडियम किस शहर में है? तो वानखेड़े स्टेडियम है, पहले बात तो कर लेते हैं ये क्रिकेट का स्टेडियम है, किस खेल का है ये आपको पता होना चाहिए, किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। अब बात कर लेते हैं, एक क्वेश्चन आपको आज कमेंट करके बताना है कि वानखेड़े स्टेडियम में कौन सा विश्व कप हुआ था, ये आपको बताना है, क्रिकेट विश्व कप। अब बात कर लेते हैं ये स्टेडियम है कहाँ, हमारे मुंबई जो शहर है वहां पड़ता है। कहाँ है? मुंबई में। मुंबई आपको पता है। यहाँ बात कर लेते हैं ये क्रिकेट से संबंधित हो ही गया। अब बात कर लेते हैं दिल्ली में कौन सा स्टेडियम है, तो आप सबको पता होगा इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी स्टेडियम कहाँ है, वो है नई दिल्ली में। और कानपुर में स्टेडियम की बात करें तो आपको याद आ रहा होगा ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ है, कानपुर में। अब क्वेश्चन कई बार ऐसे भी आ जाता है इंडन गार्डन स्टेडियम कहाँ है, तो वो है कोलकाता में। तो ये भी आपको याद रखना है, कोलकाता 1911 से पहले भारत की क्या थी, राजधानी थी, और 1911 को नई दिल्ली स्थानांतरित कर दी गई थी। कोलकाता हुगली नदी के किनारे बसा है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन के सामने क्या रखा है, गुलट्रम, गुलट्रम किस देश की मुद्रा है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, देखते हैं कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे भूटान, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। भूटान की मुद्रा क्या है, गुलट्रम है। और बात कर लेते हैं म्यांमार की मुद्रा क्या है, जल्दी से आप जवाब देने की कोशिश करिएगा। इसकी मुद्रा है क्यात, क्या है, क्यात है। अब बात कर लेते हैं अगला वाला कौन सा है, कतर की मुद्रा क्या है, जल्दी से बताइएगा, रियाल है। कतर की मुद्रा क्या है, रियाल। और याद आ रहा है कि रियाल किसकी मुद्रा है, एक और याद आना चाहिए आपके। वियतनाम की मुद्रा बात करें तो दोंगे मुद्रा है, ये आपको ध्यान रखना। अब बात कर लेते हैं आपको रियाल देखते ही याद आना चाहिए कौन सा देश याद आना चाहिए, जल्दी से बताएगा, सऊदी अरब। सऊदी अरब की बात कर लेता हूं, सऊदी अरब कौन सा, सऊदी अरब की बात कर लेते हैं जल्दी से, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी बार आ चुके हैं। सऊदी अरब की मुद्रा की बात करें तब आपको क्या करना पड़ता है, रियाल होता है। और राजधानी यानी कैपिटल की बात करें तो क्या है, जल्दी से बताएगा, सऊदी अरब की राजधानी क्या है, तो कैपिटल आपकी है रियाद। कैपिटल क्या है, रियाद है, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि काफी बार क्वेश्चन आ चुका है। कैपिटल सऊदी अरब की बात करें तब आपको करना है क्या, रियाद। और मुद्रा सऊदी अरब की बात करें तब आपको करना है रियाल, ये चीज आपको ध्यान रखना है खास तौर से। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन के सामने दे रखा क्या है, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है, वो मनाया जाता है 27 सितंबर को। कब मनाया जाता है, जो ऑप्शन नंबर बी बोल रहे हैं बिल्कुल उनका उत्तर सही है। अब बात कर लेते हैं 30 जनवरी को आपको याद आ रहा होगा क्या मनाया जाता है, शहीद दिवस मनाया जाता है। 30 जनवरी को क्या मनाया जाता है, शहीद दिवस। गांधी जी की आपको पता है इस दिन क्या की गई थी, हत्या की गई थी, नाथू नाथूराम गोडसे ने की थी, यह भी आपको याद रखना है। तो 30 जनवरी को क्या मनाया जाता है, शहीद दिवस मनाया जाता है, यह आपको याद रखना है। अब बात कर लेते हैं 11 जुलाई को क्या मनाया जाता है, आपके याद आ रहा होगा विश्व जनसंख्या दिवस। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, 11 जुलाई को मनाया जाता है। और बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफी बार आ चुका है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, तो आपको करना है 8 मार्च। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर पांच आपकी स्क्रीन के सामने दे रखा क्या है, विश्व का सबसे बड़ा पशु मेला जो एक महीने तक चलता है कहाँ आयोजित किया जाता है, जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब देंगे। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं सोनपुर, बिल्कुल उनका जवाब सही है। सोनपुर की बात करें तो उत्तरी बिहार में है, या कहाँ पड़ता है, बिहार में पड़ता है और गंडक नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे है, गंडक नदी के किनारे, ये भी आपको याद रखना है। पुष्कर की बात करें तो ये राजस्थान का क्या है, एक तीर्थ स्थल है। राजस्थान का क्या है, एक तीर्थ स्थल है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों, और ये आपको क्या दिखा रहा है, नौचंदी की बात करें तो वो क्या है, आपके मेरठ में पड़ता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ कहां से हुआ था, मेरठ से हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं छह आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, भारत का पेरिस के नाम से किस शहर को जाना जाता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ऑप्शन देख के बताइएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे जयपुर, बिल्कुल उनका जवाब सही है। जयपुर को और क्या कहा जाता है, जल्दी से बताइएगा, जयपुर का एक नाम और भी है। बा, बात कर लेते हैं गुलाबी नगरी, गुलाबी नगरी भी याद आ रहा होगा, जयपुर को ही कहा जाता है। और राजस्थान की क्या है, राजधानी है, आपको ध्यान रखना है। गुलाबी नगरी किसे कहा जाता है, तब भी आपको क्या करना है, जयपुर करना है, तो ये भी खास तौर से ध्यान रखिएगा। और बात याद आ रही है, कानपुर को क्या कहा जाता है, आपको पता होगा, राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा किसे कहा जाता है, कानपुर को कहा जाता है। राष्ट्रीय राजमार्गों का चौराहा किसे कहा जाता है, कानपुर को कहा जाता है। और मुंबई की बात कर लेते हैं, सात टापुओं का नगर किसे कहा जाता है, मुंबई को कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और गेटवे ऑफ इंडिया यानी भारत का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है, मुंबई को कहा जाता है। और इंडिया गेट की बात करें तो वो नई दिल्ली में स्थित है। आगे बात कर लेते हैं, केरल की साक्षरता दर क्या है, सर्वाधिक है, और बिहार की साक्षरता दर सबसे कम है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर सात आपकी स्क्रीन के सामने है, मंदिरों व घाटों का शहर किसे कहा जाता है? जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। बिल्कुल वाराणसी यूपी, कहां पड़ता है? उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ है, जिसे नवाबों का शहर कहा जाता है। और मंदिरों और घाटों के शहर की बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर क्या राइट होगा? बी राइट होगा, वाराणसी। और फिरोजाबाद को क्या कहा जाता है? याद आ रहा है कुछ? काफी बार क्वेश्चन ऐसे आ जाता है, चूड़ियों का शहर किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है फिरोजाबाद को। और कोलकाता की बात कर लेते हैं, आपको याद आ रहा है कोलकाता भी बता रहा था मैं, दिल्ली से पहले राजधानी थी और हुगली नदी के किनारे बसा है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने लेते हैं। जल्दी से सभी विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर आठ का भी जवाब देने की कोशिश करिएगा। विश्व का सर्वाधिक तापमान वाला स्थान कौन सा है? बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है, जवाब देने की कोशिश करिएगा। तो जल्दी से जवाब दो, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे, सी बता रहे हैं, अल अजीजिया। क्या है आपका ऑप्शन नंबर क्या राइट होगा? सी राइट होगा। जो कि हम बात कर लेते हैं लीबिया में स्थित है, अधिकतम तापमान अट्ठावन डिग्री सेल्सियस वहां का दर्ज किया गया है। और थोड़ा सा और भी ध्यान रख सकते हैं, और भी आपके दिमाग में कुछ आ रहा है तो इसके बारे में आप कमेंट करके बताइएगा, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका जवाब और भी देंगे। आपको पता है थोड़ा सा ये, क्योंकि अब वर्तमान में थोड़ा एक जगह का और भी बढ़ा था, तो ये विस्तार से आप कमेंट करके जवाब दे सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर नौ आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है, क्या दे रखा है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो आपको पता होगा कहाँ है, जो ऑप्शन नंबर वे बता रहे हैं पेरिस, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। पेरिस किस नदी के किनारे बसा है, जल्दी से बताओ।
तो पेरिस बसा है सीन नदी के किनारे। कौन सी नदी के किनारे? सीन नदी के किनारे। फ्रांस की राजधानी क्या है? पेरिस है। और फ्रांस में आपको पता होगा एफिल टावर भी कहाँ है? फ्रांस में ही है। अब बात कर लेते हैं, आपको पता होगा जो यूएनओ है, आपको याद आ रहा होगा यूएनओ संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय की बात करें तो वो कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। कहाँ है? न्यूयॉर्क में। अब बात कर लेते हैं डब्ल्यू एच ओ यानी जो विश्व स्वास्थ्य केंद्र है उसका मुख्यालय की बात करें तो वो है जेनेवा में। यह आपको ध्यान रखना है, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो भी मैं बता रहा हूँ। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर दस आपके स्क्रीन के सामने। काफी सारे विद्यार्थी इस क्वेश्चन में कंफ्यूज होंगे, तो बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, जवाब देने की कोशिश करना है। कुतुब मीनार को प्रवेश द्वार को किस नाम से जाना जाता है? जो कुतुब मीनार है नई दिल्ली में है। कहाँ है कुतुब मीनार? नई दिल्ली में है, आपको ये ध्यान रखना है। इसका निर्माण किसने किया था? जल्दी से बताएगा इसका निर्माण किसने करवाया था। अब बात कर लेते हैं, आपको पता होगा कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। निर्माण किसने किया था? बिल्कुल काफी सारे विद्यार्थी जवाब भी दे रहे, कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। अब बात कर लेते हैं उसका जो क्या है द्वार है, प्रवेश द्वार है, उसे क्या कहा जाता है? बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं अलाई दरवाजा, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। अब काफी सारे विद्यार्थी बुलंद दरवाजा करे, थोड़ा सा दिमाग लगाएगा, बुलंद दरवाजा अलग है, वो कहाँ पड़ता है जल्दी से बताएगा, ये यूपी में पड़ता है। कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है बुलंद दरवाजा, आगरा के पास है, फतेहपुर सीकरी में। यह भी आपको याद रखना है, तो आप कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा, सभी क्वेश्चनों का जवाब देने की कोशिश करना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं ग्यारह आपके स्क्रीन के सामने। जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करिएगा। क्या दे रखा है? संविधान की आठवीं, क्या दे रखा है? संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं मान्य है? जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा। तो भारत के संविधान में यानी कितनी भाषाओं को मान्यता है आठवीं अनुसूची के अनुसार? तो बाईस भाषाओं को। जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे, सॉरी ए, ए बता रहे बाईस, बिल्कुल उनका जवाब सही है। अब बात कर लेते हैं, आपको पता होगा भारत की राजभाषा क्या है? हिंदी है। ये किस कौन से अनुच्छेद में उल्लेख है? तो वो है तीन सौ तैंतालीस पे। किस पे है? तीन सौ तैंतालीस में। ये आपको याद रखना है, काफी बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। कितने नंबर अनुच्छेद में? तीन सौ तैंतालीस में है। इसमें यह बताया कि संघ की राजभाषा क्या है? हिंदी है, और उसकी लिपि क्या है? देवनागरी है। तो ये भी आपको याद रखना है, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार आ भी चुका है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बारह आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है? निम्न में से कौन सी रचना कालिदास की है? कालिदास की आपको पता है भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को कहा जाता है। तो उनकी रचना निम्न में से कौन सी है? जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं अभिज्ञान शकुंतलम, बिल्कुल उनका जवाब सही है, ये उनकी रचना है। अब बात कर लेते हैं, आपको याद आ रहा होगा मेघदूत की रचना भी किसने की है? कालिदास जी ने की है। अब बात कर लेते हैं हितोपदेश की रचना किसने की है? जल्दी से बताएगा, ये की है नारायण पंडित ने। किसने की है? नारायण पंडित ने की है। अर्थशास्त्र की रचना की बात करें तो वो की किसने की है? चाणक्य ने की है, ये भी आप याद रखिएगा।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर तेरह आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, भारत का सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बेंगलुरु, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। बगीचों का शहर भी आपको पता होगा बेंगलुरु को कहा जाता है। और मसालों का बगीचा किसे कहा जाता है? केरल को कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अहमदाबाद को भारत का क्या कहा जाता है? मैनचेस्टर कहा जाता है। और आपको याद आ रहा होगा लखनऊ को क्या कहा जाता है? नवाबों का शहर किसे कहा जाता है? लखनऊ को कहा जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं चौदह आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? जल्दी से जवाब दो, उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, सी बता रहे सिपरा नदी, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? सिपरा नदी के किनारे बसा है, ये भी आपको याद रखना है। आपको पता होगा यमुना नदी के किनारे बसे नगर की बात करें, शहर की बात करें तो आगरा, मथुरा और क्या है, दिल्ली है। ये तीनों शहर किस नदी के किनारे है? यमुना नदी के किनारे। गंगा नदी के किनारे बात करें तो पटना, कानपुर और इलाहाबाद किस नदी के किनारे है? गंगा नदी के किनारे है। सरयू नदी के किनारे आपको पता होगा अयोध्या बसा है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपकी स्क्रीन के सामने है, क्या दे रखा है, मुगलों का शहर किसे कहा जाता है? जल्दी से जवाब देने की कोशिश करेगा। तो मुगलों का शहर कहा जाता है आगरा को। ताजमहल कहाँ है आपको पता होगा आगरा में, ये भी आपको याद रखना है। तो ये आपके जीके के पंद्रह क्वेश्चन हुए। अब हम किसके जीएस के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पंद्रह क्वेश्चन नहीं आपके जीएस के हो गए, फिर मैथमेटिक्स और फिर किसके हो गए, रीजनिंग के हो गए। तो आपका अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, सोलह नंबर, शीशा पेंसिल के निर्माण में किसका, किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा। जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे ग्रेफाइट, बिल्कुल उनका उत्तर सही। अब बात कर लेते हैं, काफी सारे विद्यार्थी यहाँ शीशा पेंसिल यानी लेड पेंसिल कई बार ऐसे भी लिख देता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, पेंसिल की बात कर रहे हैं तो ग्रेफाइट का यूज किया जाता है। काफी सारे शीशा कर देते हैं जो कि आपका क्या हो जाता है, गलत हो जाता है, यह आपको खास तौर से ध्यान रखना है। कार्बन का ग्रेफाइट क्या है, एक अपरूप है। कार्बन के कितने अपरूप होते हैं आपको पता है, तीन अपरूप होते हैं, हीरा, ग्रेफाइट और फुलेरिन। ग्रेफाइट की बात करें तो एक सुचालक है, अधातु होते भी क्या है, विद्युत का सुचालक है। और हीरा सबसे कठोर पदार्थ है, ये भी आपको पता होगा। और हीरा कार्बन का क्या है, शुद्धतम रूप है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं सत्रह आपकी स्क्रीन के सामने दे रखा क्या है, रुधिर, रुधिर का थक्का यानी स्कंदन बनना किस प्रोटीन के कारण होता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, मैंने काफी बार आपको बताया। यदि आपको विटामिन की यहाँ क्या दे रखा है, यानी जो क्या होते हैं विटामिन की बात करें तब तो आपको के करना है, विटामिन की बात करें तब आपको क्या करना पड़ता है, के करना पड़ता है, यानी विटामिन के के कारण रक्त का थक्का बनता है। लेकिन यहां पूछा आपको क्या पूछा है, प्रोटीन। प्रोटीन की बात करें जल्दी से जवाब दो, जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं फाइब्रिन, बिल्कुल उनका उत्तर सही है।
फाइब्रिन जो प्रोटीन है उसके कारण ही रक्त का क्या जमता है, थक्का जमता है। और वैसे कहे तो विटामिन के के कारण जमता है, ये भी आप याद रख सकते हो, दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं, आपको पता होगा रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है, हीमोग्लोबिन के कारण होता है, वो भी आपको पता होगा। और हीमोग्लोबिन में मुख्य पदार्थ कौन सा पाया जाता है, लोहा पाया जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं अठारह। आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, वह कौन सी ग्रंथि है, वह कौन सी ग्रंथि है जिसके कारण शरीर का तापमान नियत बना रहता है। बिल्कुल शानदार क्वेश्चन है, देखते हैं कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं हाइपोथैलेमस, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। शरीर का तापमान बनाए रखने के लिए कौन सी है, यानी नियत बनाए रखने के लिए हाइपोथैलेमस है। अब बात कर लेते हैं पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है, और शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि की बात करें तो वो कौन सी है, यकृत है, ये भी आपको याद रखना है। और आपको पता होगा अग्नाशय ग्रंथि से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है, इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं उन्नीस आपके स्क्रीन के सामने क्या है, सबसे अधिक क्या दे रखा है, स्थायी पारि पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है। तो ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है, जल्दी से जवाब देने की कोशिश करिएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे महासागर। महासागर की बात करें तो आपको पता है महासागर में जैव विविधता पाई जाती है, इसी कारण क्या है आपका सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है, यह आपको याद रखना है। अब बात कर लेते हैं, आपको पता होगा ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ है, वो ऑस्ट्रेलिया में है, वो भी आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं बीस आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला तत्व है। हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला तत्व कौन सा, मैंने अभी बता रहा था हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाले तत्व की बात करें तो आपको क्या करना पड़ता है, जल्दी से जवाब देने की कोशिश करिएगा। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, सी बता रहे आयरन, यानी लोहा पाया जाता है, मैं अभी बता रहा था आयरन, और इसका प्रतीक क्या होता है, एफ ही होता है, प्रतीक क्या होता है, एफ ही होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, आयोडीन की कमी से घेंघा रोग हो जाता है, जिसे गोइटर या गलगंड रोग भी बोलते हैं। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, डोली किससे संबंधित है। तो मैं मैंने एक दिन क्वेश्चन करवाया था डोली किससे संबंधित है, तो डोली की बात करें तो आपको पता होगा भेड़ की क्लोन से संबंधित है। जो डोली भेड़ का क्लोन है वही क्या डोली, या आपको पता होगा डोली नामक एक भेड़ थी या कहीं नस्ल थी डोली, तो आपको पता है ये भेड़ या बात करें क्लोनिंग दोनों ही संबंधित है। ऑप्शन नंबर जो डी बता रहे ए और बी दोनों होगा, जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे डी बता रहे ना, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। सॉरी क्या भैंस पे लगा दिया क्या मैंने, एक मिनट, काफी सारे विद्यार्थी कमेंट करें, बिल्कुल मैं बोला तो भेड़ ही है, लेकिन कई बार क्या है आपको ए व बी दोनों यानी भेड़ और क्लोनिंग दोनों होगा। ऑप्शन नंबर जो क्या बता रहे डी बता रहे ए व बी दोनों, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए काफी सारे विद्यार्थी कमेंट भी कर रहे थे, बोला तो सही था लेकिन टिक कई बार लग जाता है गलत, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं बाईस आपके स्क्रीन के सामने देर का क्या है, जल का रासायनिक संगठन के आधार पर किसमें रखेंगे? जल आपको पता है क्या है, यौगिक है। जल एक क्या है, यौगिक है। जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सी है। जल का सूत्र क्या होता है आपको पता होगा, एच टू ओ होता है। साधारण जल का सूत्र ये होता है। और डी टू ओ की बात करें तो वो भारी जल का सूत्र होता है, ये भी आपको याद रखना है। और आपको पता होगा शुद्ध जल कौन सा होता है, वर्षा का जल शुद्ध होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर तेईस आपकी स्क्रीन के सामने दे रखा क्या है, उत्प्रेरक की खोज किसने की थी? जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा, उत्प्रेरक की खोज किसने की थी? बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी बता रहे बर्जिलियस, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। अब बात कर लेते हैं, आपको याद आ रहा है रदरफोर्ड ने किसकी खोज की थी? परमाणु की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने की थी, ये आपको ध्यान रखना है। और जीवाणु की खोज मैंने काफी बार बता चुका हूं, तो ये आपको कमेंट करके बताना है जीवाणु की खोज किसने की थी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर चौबीस आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, किस रंग का वर्ण विक्षेपण, क्या दे रखा है, किस रंग का वर्ण विक्षेपण सर्वाधिक होता है? यानी आपको कह रहा है किस रंग का प्रकीर्णन सर्वाधिक होता है। वर्ण विक्षेपण कह दो या प्रकीर्णन कह दो, तो किसका होता है जल्दी से बताएगा, बैंगनी रंग का होता है। जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। आपको पता होगा इंद्रधनुष में जो रंग होते हैं सात, उनका क्रम क्रम भी आपको ध्यान रखना है। विबज्योर होता है, क्या होता है, विबज्योर होता है। ये भी कई बार एग्जाम में आ चुका है, तो याद रखिएगा। सर्वाधिक बात कर लेते हैं प्रकीर्णन की बात करें वायलेट यानी बैंगनी की होती है, और बात करें तरंग दैर्ध्य की बात करें तो रेड यानी लाल की होती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आए हुए क्वेश्चन है सारे एग्जाम में। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपकी स्क्रीन के सामने दे रखा है, क्या है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाला उपकरण है। यानी विद्युत ऊर्जा को किसमें बदलना है, यांत्रिक ऊर्जा में। तो आपको पता है विद्युत देंगे और यांत्रिक ऊर्जा मिलेंगी तो वो क्या है, विद्युत मोटर है। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे हैं, सी बता रहे हैं, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और इसका उल्टा होता ना, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, तब क्या होता, जनरेटर कह दो या डायनेमो कह दो, एक ही बात है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं छब्बीस आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, रुधिर यानी रक्त का पीएच मान कितना होता है, जल्दी से बताएगा। रक्त आपको पता है प्रकृति के कैसी होती है, रक्त की क्षारीय होती है, क्या होती है, क्षारीय होती है, यह आपको ध्यान रखना है। इसका मतलब पीएच मान सात से अधिक होगा, सात पॉइंट कितना होता है, चार होता है। अम्लीय प्रकृति का मतलब होता है सात से पीएच मान कम होता है, और उदासीन का मतलब होता है पूरा पूरा सात हो, तो यह आपको ध्यान रखना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपके स्क्रीन के सामने दे रखा है, निम्न में से अधातु है। अधातु की बात करें तो आपको दिखाई दे रहा होगा जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे कार्बन। कार्बन एक क्या है, अधातु है, जिसका प्रतीक क्या होता है, सी होता है। लिथियम की बात कर लेते हैं, याद आ रहा है लिथियम क्या है, आपको पता है धातु है, सबसे हल्की धातु की बात करें तो क्या है, लिथियम है। और सोडियम का प्रतीक क्या होता है, एन होता है, जिन्हें चाकू से काटा जा सकता है, आपको याद आ रहा होगा लिथियम होता है, सोडियम होता है, पोटेशियम होता है, ये मुलायम धातु होती है जिन्हें चाकू से काटा जा सकता है। और मैग्नीशियम की बात करें तो एम होता है, क्या होता है, एम होता है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़े।
अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं अट्ठाईस आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, रुधिर के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा, रुधिर के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? बिल्कुल देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे डायलिसिस, बिल्कुल उनका उत्तर सही है, रुधिर के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को यह कहते हैं। अब बात कर लेते हैं पैरालिसिस किसो किसे कहते हैं, जल्दी से बताएगा पैरालिसिस किसे कहते हैं, जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। लकवा होना क्या कहलाता है? पैरालिसिस कहलाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और बात कर लेते हैं आरबीसी के क्षय को क्या कहते हैं? हीमोलाइसिस कहते हैं। हीमोलाइसिस किसे कहते हैं? आरबीसी के क्षय को कहते हैं, यानी आरबीसी का नष्ट होना क्या कहलाता है? हीमोलाइसिस कहलाता है। आगे बात कर लेते हैं, आपको पता होगा परासरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ओस्मोसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? ओस्मोसिस कहते हैं। ये सारे आपको याद रखने हैं, बेहद इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है वो भी आपको पता होगा, गुर्दा यानी गुर्दा, सॉरी गुर्दा यानी किडनी में होता है। थोड़ा टाइम ज्यादा हो गया तो थोड़ा सा आपको पता है ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? गुर्दा यानी किडनी में होता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। उनतीस आपके स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, थोड़ा जल्दी जल्दी बता रहा हूं आपको क्योंकि टाइम काफी हो रहा है, आपका भी टाइम खराब ना हो, जल्दी जल्दी सारे क्वेश्चन भी हम डिस्कस भी कर ले। अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, निम्न में से कार्बन का अपरूप नहीं है। कार्बन का अपरूप नहीं है तो मैं अभी बता रहा था हीरा हो गया, ग्रेफाइट हो गया और फुलेरिन हो गया, ये क्या है? कार्बन के तीन उपरूप होते हैं ये है। और कोयला आपको पता है कार्बन का अपरूप नहीं है, तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट होगा? बी राइट होगा, ये आपको ध्यान रखना। कार्बन का सबसे शुद्ध अपरूप की बात करें तो वो क्या है? हीरा है, फुलेरिन, ये आपको पता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं तीस आपके स्क्रीन के सामने, जो कि जीएस का अंतिम क्वेश्चन अब मैथमेटिक्स के पार्ट शुरू होने वाला है, तो क्लास पूरी देखिएगा, अंत में कमेंट करके भी आपको बताना कितने क्वेश्चन आपने राइट किए। क्वेश्चन क्या है, शरीर का सबसे कठोरतम भाग कौन सा होता है? तो वैसे बात करें प्रकृति में सबसे कठोर पदार्थ तो वो होता है हीरा। और शरीर में बात करें तो क्या होता है? इनेमल होता है। इनेमल का मतलब जो दांतों में पदार्थ होता है इनेमल, वह होता है सबसे कठोर। और सबसे बड़ी हड्डी की बात करें तो वो फीमर यानी जांघ की हड्डी होती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और सबसे छोटी हड्डी की बात करें तो वो होती है कान की स्टेपिस हड्डी, ये भी आपको ध्यान रखना है, स्टेपिज हड्डी होती है वो कान की सबसे छोटी हड्डी होती है, ये आप ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं इकतीस से मैथमेटिक्स का पार्ट शुरू हो गया, बड़ा ही शानदार लगेगा आपको। तो बात कर लेते हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, आपको दे रखा है क्या है, सोलह व चालीस का तृतीय अनुपात बताओ। क्वेश्चन क्या है, सोलह व चालीस का तृतीय अनुपात बताओ। आपको मैंने बता रखा है ए व बी के तृतीय अनुपात की बात करें तो क्या होता है, बी स्क्वायर बटे ए होता है। क्या होता है, जल्दी से लिख लीजिएगा, बी स्क्वायर बटे ए होता है। तो बी का स्क्वायर यानी आपका पता है चालीस गुणा चालीस रखेंगे, क्या चालीस गुणा चालीस बट्टे में क्या लिखेंगे, आपको पता है सोलह यानी ए रखना है। अब आपको पता है ये कितना ऊपर सोलह सौ बट्टे कितना सोलह, इसका मतलब आपका जवाब कितना आएगा, सौ आएगा। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे हैं, ए बता रहे, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, काफी सारे विद्यार्थी लाइव चैट में जवाब भी दे रहे, तो इसका जवाब आपका क्या होगा, सौ होगा। एक क्वेश्चन और भी आ चुका है, आपको याद आ रहा होगा क्या, सौ व चालीस का बताइएगा जल्दी से, सौ व चालीस का क्या बताना आपको, तृतीय अनुपात बताना है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है, तो इसका आपको कमेंट करके बताना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं बत्तीस। आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, अनुपात सात अनुपात तेरह के प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाए ताकि अनुपात दो अनुपात तीन हो जाए। तो सात और तेरह हमें दे रखा है। चलिए ऑप्शन उठा के हम करने की कोशिश करते हैं, आपको कितना जोड़ना है, पहले पांच जोड़ के देखते हैं। चलिए हमने पांच जोड़ा, ये इधर वाला पद कितना हो गया, सात और पांच कितना हुआ बारह, और ये कितना हो गया अठारह। अब आपको पता है छह से कट रहा है, अनुपात में हम काट सकते हैं, तो काट करके देखो एक बार कितनी बार कटा, छह से दो बार कटा, और ये कितनी बार कटा, तीन बार। इसका मतलब कितना आ रहा है, दो अनुपात तीन आपका आ रहा है क्या, बिल्कुल आ रहा है। इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट होगा, ए राइट होगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं तैतीस। आपको जितना आसान क्वेश्चन ये दिखाई दे रहा है उतना ही हार्ड क्वेश्चन है। यदि थोड़ा सा दिमाग आपने लगा लिया तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान हो जाएगा। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते। तैतीस नंबर क्वेश्चन क्या है, आपको दे रखा है जीरो पॉइंट चार के ऊपर आप बार लिख लो। बार का मतलब क्या होता है, क्योंकि आपको ऐसे लिख रखा है जीरो पॉइंट चार चार, ऐसे लिख लो थोड़ा, ठीक है। जीरो पॉइंट चार चार डैश डैश का मतलब क्या हुआ, जीरो पॉइंट चार के ऊपर क्या है, बार है, ये ध्यान रखिएगा हमेशा। तो इसका मतलब क्या हुआ, बार हटाते हैं तो बट्टे में क्या लगाते हैं, नौ लगाते हैं। बार हटाते हैं तो बट्टे में क्या लगाते हैं, नौ लगाते हैं। तो चार बट्टे नौ, चार बट्टे नौ का आपको क्या निकालना है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन बन रहा है। देखो वर्गमूल निकालना है, यानी इसका वर्गमूल ही तो हमें निकालना था। जल्दी से निकालिएगा। चार का वर्गमूल कितना होगा, दो होगा, और नौ का कितना होगा, तीन होगा। और दो बट्टे तीन का मतलब कितना होगा, यदि आप वापस भाग देगो तो जीरो पॉइंट छह छह आएगा। बिल्कुल जीरो पॉइंट छह के ऊपर बार वाला आपका जवाब होगा। देख लीजिएगा जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे, बी बता रहे ना, जीरो पॉइंट छह छह छह। तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान हो गया यदि थोड़ा सा आपका दिमाग चल गया कि बार वाली संख्या है और आपको बार हटाना आता है तो बट्टे में नौ लगाएंगे, फिर उनका वर्गमूल आसान हो जाएगा। देखो दो बटे तीन, नहीं तो वैसे करते तो लंबा होता आपका। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपके स्क्रीन के सामने बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्या दे रखा है, किसी संख्या के साठ प्रतिशत में से साठ ही घटाने पर शेष भी कितना बचता है, साठ बचता है, तो वह संख्या क्या है। तो पहले बात कर लेते हैं, वह संख्या हमने क्या मान लिया है, एक्स मान लिया। वो संख्या हमने क्या मान लिया है, एक्स मान लिया। एक्स का साठ प्रतिशत, इसका मतलब कैसे लिखेंगे, एक्स गुणा साठ बटे कितना, एक्स गुणा साठ बटे सौ, और इसमें से घटाना कितना है, साठ घटाना, तो बचता कितना है, साठ बचता है। ये तो अगले ने दिया है।
बिल्कुल शानदार क्वेश्चन होगा। इस साठ को इधर ले जाओ, इसका मतलब उधर जाके क्या होगा, जुड़ेगा। ये जीरो से जीरो काट दो एक बार, और ये दो से कटा तीन बार, कितनी बार कटा, तीन बार, और ये दो से पांच बार, इसका मतलब तीन एक्स बटे तीन एक्स बटे पांच, और ये इधर जाके क्या होगा, जुड़ेगा। और साठ और साठ कितना होगा, आपको पता है कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। फिर आगे पक्षांतरण करके हल करो, तीन एक्स बराबर क्या होगा, तीन एक्स बराबर एक सौ बीस गुणा कितना करेंगे, पांच करेगा ना, बिल्कुल। एक सौ बीस गुणा पांच का मतलब क्या होगा, तीन एक्स बराबर आपका हो गया बार पांच कितना हो गया साठ, बार पांच कितना हुआ साठ, और एक जीरो यानी छह सौ, और तीन एक्स बराबर छह सौ है, इसका मतलब एक्स बराबर कितना आएगा, भाग दे दो, तीन का कितना आएगा दो सौ आएगा, एक्स बराबर कितना आएगा दो सौ आएगा। जो ऑप्शन नंबर कौन सा बता रहे हैं, डी बता रहे, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन आप आराम से कर लोगे। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर पैंतीस आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, आठ बारह और पंद्रह का क्या बता रहा है, एलसीएम बताना। तो बहुत ही आसान है, आठ लिखा, ये बारह लिखा, ये क्या लिखा बारह लिखा, और ये पंद्रह लिखा। किसका भाग जा रहा है पहले, पहले हम भाग देंगे किसका, दो का। दो का कितनी बार गया, चार बार, फिर दो का छह बार, फिर यहाँ पंद्रह का पंद्रह, फिर दो का जा रहा बिल्कुल दो बार गया, फिर बात कर लेते तीन बार गया, फिर कितनी बार गया, ये जा नहीं रहा पंद्रह का पंद्रह, फिर दो का जा रहा है ना बिल्कुल कितनी बार गया, एक बार, तीन बार और पंद्रह बार। अब तीन का देंगे, तीन का देने के बाद आपको पता है यहाँ एक, एक और पांच, अब पांच का देना पड़ेगा, एक एक आ जाएगा, इसका मतलब पांच तेरी पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीस दूनी साठ, साठ दूनी कितना आएगा एक सौ बीस आएगा। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे हैं, बी बता रहे, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपकी स्क्रीन के सामने, निम्न में से कौन सी संख्या अभाज्य है, अभाज्य संख्या है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, अभाज्य संख्या दिखाई दे रहा है तिरासी है, जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। इक्यासी में आपको पता है तीन का भाग जा रहा है दिखाई दे रहा है, और यदि बात करें चौरासी में दो का जा रहा है आपको पता चल गया, इसमें पांच का जा रहा है, इसका मतलब कौन सा होगा आपको पता है ऑप्शन नंबर बी, तिरासी में किसी का भाग नहीं जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपके स्क्रीन के सामने दे रखा क्या है, ए और बी क्या है, धनात्मक पूर्णांक है। यदि ए की घात बी बराबर कितना दिया आपको, ए की घात बी बराबर दिया 125, तो आपको पता है कि किसकी घात कितनी बराबर 125 होता है, तो पांच की घात तीन बराबर कितना होता है 125 होता है, बिल्कुल होता है। तो इसका मतलब आपको निकालना है तीन की घात पांच, क्या निकालना है, तीन की घात पांच निकालना है। इसका मतलब तीन को कितनी बार लिखना है, पांच बार लिखना है, तीन को कितनी बार लिखना है, पांच बार लिखना है। चलिए गुणा कर देते हैं, तीन तेरी नौ, नौ तेरी सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी तिया कितना हो गया दो सौ तैंतालीस हो गया ना, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी बता रहे बिल्कुल उनका जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं अड़तीस आपके स्क्रीन के सामने, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाते हैं। यदि एक वृत्त की भुजा, सॉरी वर्ग की, किसकी, वर्ग की, वर्ग आपको पता है वर्ग की आकृति कैसी होती है, जल्दी से बनाएगा। वर्ग होता है ऐसा, वर्ग होता है चारों भुजाएं समान और प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होता है, वो क्या होता है, वर्ग होता है। ये वर्ग मैंने बनाया है। अब बात कर लेते हैं इसके अंदर क्या है, अंदर बने वृत्त, वृत्त किस तरह होगा? बिल्कुल इस तरह होगा। चलिए मैं बना देता हूं, इसके अंदर पूरा पूरा बनाना है। देखो अगले ने लिख रखा है, स्पर्श करना चाहिए पूरा पूरा, यहाँ स्पर्श करवा दो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसकी भुजा कितनी है, जो वर्ग दे रखा है उसकी भुजा कितनी है, भुजा की लंबाई आपको दे दी कितनी, चौदह। इसका मतलब ये व्यास हुआ ना, वृत्त का ये क्या हुआ, व्यास हुआ, त्रिज्या क्या होगी, आधी होगी। इसका मतलब आर का मान आपको कितना दे दिया, आर का मान आपको सात दे दिया। आर का मान कितना, सात दिया। अब आपको क्या निकालना है, क्या निकालना है जल्दी से बताएगा, वृत्त का क्षेत्रफल। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है जल्दी से बताएगा, पाई आर स्क्वायर होता है। क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। इसका मतलब बाईस बटे सात, बाईस बटे सात गुणा में सात गुणा में सात, सात से सात कटा बाईस सात कितना हो गया, एक सौ चौपन हो गया। जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने लेते हैं। थोड़ा सा गला क्योंकि थोड़ा लंबा बोल रहा हूँ, थोड़ी अब की बात छोटी छोटी क्लासें ले रहा हूँ। वैसे तो मैराथन क्लासें भी मैंने काफ़ी सारी ले रखी है सात सात घंटे की, लेकिन अब की बार थोड़ा सा लगभग दस पंद्रह मिनट की क्लास लेता हूँ, इसलिए थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि आज लंबी क्लास थोड़ी ले रहा हूँ। अगला क्वेश्चन क्या दे रखा है, निम्न में से वरीयत कोण है। क्लास अच्छी लग रही है तो दिल से लाइक कर दीजिएगा। यदि आप हमें सपोर्ट और प्यार देना चाहते हैं तो क्लास को लाइक कर दीजिएगा। जितने भी विद्यार्थी लाइव है क्लास को लाइक कर दो यार, जिन्होंने अभी तक प्लीज लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। देखो आपके लिए मैं कितनी मेहनत कर रहा हूँ, तो आप भी क्लास कम से कम लाइक तो कर दिया करो। क्वेश्चन क्या दे रखा है, निम्न में से वरीयत कोण है। निम्न में से क्या बताना है आपको, वरीयत कोण बताना है। वरीयत कोण की बात करें तो वरीयत कोण होता है आपको पता है, पहले मैं बात कर लेता हूँ समकोण, न्यून कोण। एक तो होता है न्यून कोण, याद आ रहा है। न्यून कोण का मतलब क्या होता है, न्यून कोण का मतलब होता है नब्बे से कम का कोण। क्या से होता है, नब्बे से कम, नब्बे से कम, ये नोट कर लो आप, नब्बे से कम। अब बात कर लेते हैं, आपको पता है समकोण की बात कर लेते हैं, ये कोण सारे नोट कर लो। समकोण की बात करें तो क्या होता है, समकोण की बात करें तो नब्बे डिग्री के कोण को क्या कहते हैं, समकोण कहते हैं। और अधिक कोण की बात करें तो याद आ रहा है अधिक कोण, जल्दी से बताएगा अधिक कोण का मतलब क्या होता है। अधिक कोण का मतलब होता है नब्बे से एक सौ अस्सी के बीच, नब्बे से कितने, एक सौ अस्सी के बीच का कोण क्या होता है आपका, होता है अधिक कोण। अब बात कर लेते हैं ऋजु कोण या सरल कोण किसे कहते हैं। ऋजु कोण या सरल कोण किसे कहते हैं, एक सौ अस्सी डिग्री के कोण को कहते हैं। और एक सौ अस्सी से लेके तीन सौ साठ के बीच में जितने भी कोण होते हैं वो क्या होते हैं, वरीयत कोण या प्रतिवर्ती कोण होते हैं। तो आपको दो सौ सत्तर वाला दिखाई दे रहा है ना, क्योंकि ये आपको पता है एक सौ अस्सी से लेके तीन सौ साठ के बीच जो भी कोण होते हैं वो क्या होते हैं, वरीयत कोण होते हैं। और वरीत कोण एक होता है वरीत कोण, नोट कर लो, वरीत कोण की बात करें तब वो तीन सौ साठ डिग्री वाला कोण होता है, यह आपको नोट कर लेना है। वरीत कोण अलग है और वरीत कोण अलग है, ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं चालीस आपकी स्क्रीन के सामने दे रखा क्या है, यदि पांच आदमी एक काम को छह दिन में करते हैं तो एक आदमी कितने दिन में करेगा। इसका मतलब पांच गुणा छह कर दो, यानी कितने दिन में करेगा, तीस दिन में करेगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये तो। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट होगा, बी राइट होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर इकतालीस भी सरल है, A plus B plus C बराबर चौबीस है। ए प्लस सी वाला घटाएंगे तो क्या बचेगा, बी वाला ही तो बचेगा। इसका मतलब चौबीस में से कितना घटा दो, सोलह घटा दो, कितना बचेगा, आठ बचेगा। आपका जवाब क्या आएगा, जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं बयालीस आपके स्क्रीन के सामने, sec square theta minus tan square theta बराबर क्या होता है। तो आपको पता होगा क्या होता है, एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा का मान कितना होता है, जल्दी से बताएगा। एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा का मान कितना होता है, सेक स्क्वायर थीटा होता है ना, बिल्कुल सेक स्क्वायर थीटा होता है। इसका मतलब sec square theta minus tan square theta का मान कितना आया, sec square theta minus tan square theta मतलब क्या आया, जल्दी से बताएगा। टेन स्क्वायर थीटा बराबर आ गया एक, एक आ गया ना। अब बात कर लेते हैं आपका जवाब क्या होगा, एक होगा। लेकिन आपको पता है sine square theta plus cos square theta का मान भी कितना होता है, एक होता है, और cosec square theta minus cot square theta का मान भी कितना होता है, एक होता है, और ये भी एक दे रखे, इसका मतलब ऑप्शन नंबर आपका क्या राइट होगा, डी राइट होगा। तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन आप सभी ने जवाब भी दे दिए काफी सारे विद्यार्थियों ने। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं तैंतालीस आपकी स्क्रीन के सामने है, चौपन किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में बदलो। इसका मतलब चौपन को आपको किस में बदलना है, किलोमीटर को मीटर पर सेकंड में बदलना है। इसका मतलब किससे गुणा करते हैं, पांच बटे अठारह से गुणा करते हैं, और उल्टा होता तब अठारह बटे पांच से गुणा करते हैं। तो अठारह से काट दो, अठारह तिया कितना होता है, चौपन होता है। अब बात कर लेते हैं तीन गुणा पांच यानी कितना है, पंद्रह। तो आपका जवाब आएगा पंद्रह मीटर पर सेकंड, जो ऑप्शन नंबर बी बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं चौवालीस आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है। तो आपको पता होगा A square minus B square का फॉर्मूला होता है ए प्लस बी होता है, और एक बार क्या होता है, ए माइनस बी होता है। क्या होता है, ए माइनस बी होता है। जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। ये फॉर्मूला किसका जल्दी से बताएगा, ये होता है ए माइनस बी का स्क्वायर। ये किसका फॉर्मूला होता है, ए माइनस बी का स्क्वायर होता है, और ये किसका होता है जल्दी से बताएगा, ए प्लस बी का स्क्वायर। ये किसका फॉर्मूला होता है, ए प्लस बी का स्क्वायर होता है। तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं पैंतालीस आपकी स्क्रीन के सामने क्या दे रखा है, एक्स की घात कितनी दी, आठ दी, और गुणा ये क्या है, एक्स की घात माइनस तीन, और गुणा में एक्स की घात कितनी दे दी है, गुणा डॉट का मतलब गुणा एक्स की घात माइनस कितनी, पांच। अब आपको पता है घातें जोड़ेंगे तो आपको पता है एक्स की घात यह आठ आ और ये भी माइनस के आठ, इसका मतलब एक्स की घात कितनी आएगी, जीरो आएगी। इसका मतलब क्या आएगा, किसी की घात जीरो, इसका मतलब वैल्यू कितनी आती है, एक आती है। जो ऑप्शन नंबर ए बता रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों अब रीजनिंग के क्वेश्चन शुरू होते हैं छियालीस नंबर से। क्या दे रखा है, बादल वर्षा तो सूर्य क्या होगा। बादल वर्षा है, बादल आपको क्या देता है, वर्षा देता है, सूर्य क्या देता है, प्रकाश देता है। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे, बी बता रहे, बिल्कुल उनका उत्तर सही है।
चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर आपका सैंतालीस सामने है। ए बी देखो क्या लिखा है, ए का उल्टा यानी उल्टी साइड से क्या होता है, वाई क्या होता है, जेड होता है, और ये बी का उल्टी साइड से क्या होता है, वाई होता है। इसका मतलब उसका भी उल्टा आपको पता होगा डब्लू एक्स वाई जेड इस तरह ही तो रखा है। अगला वाला क्या आएगा, एक्स डब्ल्यू आएगा। क्या आएगा, एक्स डब्ल्यू आएगा। जो ऑप्शन नंबर क्या बता रहे, बी बता रहे, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, काफी सारे विद्यार्थी जवाब भी दे रहे, क्योंकि आपको पता है यहाँ जेड वाई दे दिया, अगले वाला क्या आएगा, एक्स डब्ल्यू आएगा। क्या आएगा, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर अड़तालीस बड़ा ही शानदार है, जल्दी से सभी विद्यार्थी इसका भी लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। अभिषेक का जन्म दिन क्या दे रखा है, माह के तीसरे शनिवार को आता है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, किसी महीने के तीसरे क्या शनिवार को आता है, उसी माह का तीसरा दिन क्या है। एक मिनट, ये पहला दिन, ये दूसरा दिन और ये तीसरा दिन उसने क्या दिया है कि उस माह का तीसरा दिन उन्होंने क्या दिया है, सोमवार दिया है। क्या दिया है, सोमवार दिया है। इसका मतलब पहले वाला दिन क्या है, आपको पता है पहले वाला क्या होगा, शनिवार होगा। पहले वाला दिन क्या हो गया, शनिवार हो गया, तभी तो आपको पता है तीन नंबर वाला दिन क्या होगा, सोमवार होगा। अब आपको पता है पहला शनिवार है, तो आपको पता है तीसरे शनिवार को उसका जन्मदिन है। तीसरे शनिवार पहला तो ये आ गया, इसका मतलब एक तो ये हो गया, और आगे कितने कितने जुड़ेंगे, सात सात जुड़ेंगे। कितने कितने, सात सात जुड़ेंगे। इसका मतलब सात दूनी चौदह और एक कितना हो गया, पंद्रह दिन, यानी पंद्रहवीं तारीख को जन्म है उसका, तारीख कितनी है, पंद्रह होगी। यह आपको पता है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, काफी सारे विद्यार्थियों के समझ में भी आ गया होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर उनचास आपकी स्क्रीन के सामने, अंग्रेजी वर्णमाला में तेरहवें स्थान पे कौन आता है, तो एम आता है, आप सबको पता होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं पचास आपकी स्क्रीन के सामने, नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री को रेडियन में बदलो, तो आपको पता होगा जब डिग्री को रेडियन में बदलना हो, जब डिग्री को रेडियन में बदलना हो किससे गुणा करते हैं, पाई बटे एक सौ अस्सी से गुणा करते हैं, पाई बटे एक सौ अस्सी से गुणा करते हैं। इसका मतलब नब्बे गुणे पाई बटे एक सौ अस्सी करना पड़ेगा। चलिए काट दो जल्दी से, ये जीरो से जीरो, नौ से कटा दो बार, इसका मतलब आपका जवाब आएगा पाई बटे दो। पाई बटे दो यानी आपका जवाब कौन सा होगा, जो ऑप्शन नंबर ए बता रही बिल्कुल उनका उत्तर सही है। ये थी दोस्तों आज की क्लास पचास क्वेश्चनों की। आपको कैसी लगी क्लास कमेंट करके जरूर बताएगा। उम्मीद करता हूं आपको ये क्लास पसंद आई है, तो क्लास को लाइक करके जाइए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि उनके पास ये क्लास पहुंच पाए। और रेगुलर हमारी आठ बजे और ग्यारह बजे सुबह क्लास होती है जीके जीएस की, वो क्लास भी रेगुलर आप अटेंड किया करो। हम मेहनत करें तो आप भी मेहनत कीजिएगा। आगामी यदि आपका आर्मी की तैयारी करें रिटन एग्जाम की तो खास तौर से ध्यान दीजिएगा। और आपका जो मैंने महासंग्राम ले रहा था, जिन्होंने अभी तक महासंग्राम नहीं दिया है, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो और कर रखा है तो वहां सर्च कर लो RJ Kishan Education, वहां आपको टेस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप टेस्ट दे पाओगे। बड़ा ही शानदार मैंने ऑनलाइन टेस्ट आपके लिए प्रोवाइड किया पचास क्वेश्चनों का, जो आपको कहीं पैसा देने पैसा देने पर भी ऐसा टेस्ट आपको नहीं मिल पाएगा। कम से कम हमारी टीम ने बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रही है आपके लिए, पेपर अलग से मैं टाइप करवा रहा हूँ बिल्कुल फ्री में आपके लिए, तो ध्यान रखिएगा। क्लास को लाइक कर दो, जो विद्यार्थी पहली बार चैनल पे आया सब्सक्राइब कर लो और अपने साथियों को भी बताना। चलिए दोस्तों आज की क्लास में इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।